हेलो स्टूडेंट्स, तो class eleventh chapter motion in a plane, और हमारा जो टॉपिक चल रहा था वो चल रहा था वेक्टर, ठीक है। हम वेक्टर को फुली एनालिसिस कर रहे हैं, पूरा जीरो से लेकर और टॉप तक लेकर जाएंगे वेक्टर को हम पूरे डिटेल में, ताकि आप आने वाले क्वेश्चंस, आने वाले एग्जामों में कोई भी क्वेश्चन हो आप उसे इजीली सोल्व कर लें, और वेक्टर जैसे जैसे आगे यूज आएगा तो आप उसे तुरंत क्वेश्चन को सोल्व कर डालें, ठीक है। तो वेक्टर एनालिसिस, तो इससे पहले आपने वीडियो में देखा था हम पढ़ रहे थे वेक्टर एडिशन, ठीक है, एनालिटिकल मेथड। तो एनालिटिकल मेथड स्टार्ट हो चुका था हमारा, और पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था ट्रायंगल लॉ, ठीक है, लॉ ऑफ ट्रायंगल, और आज हम पढ़ते हैं Law of Parallelogram, ठीक है। लास्ट वाला आपको याद हो, रिमाइंड करें कि क्या था लॉ ऑफ ट्रायंगल। तो देखिए ये था लॉ ऑफ ट्रायंगल कि अगर एक वेक्टर ए हो और इसके यहाँ से एक वेक्टर बी हो और इनके बीच एंगल थीटा हो, तो इनका जो रिजल्टेंट ये था डिस्प्लेसमेंट, यानी ये रिजल्टेंट, और इसको मान लेते थे हम बीटा या थीटा, कुछ भी मान लीजिए, बीटा अल्फा, और इनका जो नेट निकाल कर आया था, आपको याद हो आर की वैल्यू क्या लेकर आए थे हम, आर की वैल्यू लेकर आए थे root A square plus B square plus two A B cos theta, ठीक है। तो ये रिजल्टेंट आया था जब दो वेक्टर किसी थीटा एंगल पर हो और ट्रायंगल लॉ का यूज़ कर रहे हो, जहाँ वन इनकी मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन सेम ऑर्डर में थी, ठीक है। और इसका टेन बीटा भी निकाल लिया था हमने, tan beta is equal to this upon this. तो ये हम सब कर चुके थे लॉ ऑफ ट्रायंगल में। आज हम पढ़ते हैं पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम में होता क्या है, पैरेललोग्राम और ट्रायंगल लॉ में क्या डिफरेंस था। देखिए पैरेललोग्राम में ये होता है कि जो टू वेक्टर्स होते हैं वो एडजेसेंट होते हैं, यानी ए टेल से टेल जुड़ी होती है। यहाँ पर क्या था, one and one vector end होता था, दूसरा स्टार्ट होता था। तो लॉ ऑफ पैरेललोग्राम में क्या है कि एक अगर ये ए वेक्टर है और इसकी टेल ऐसे ही बी वेक्टर है और इनके बीच में एंगल मान लो ये है थीटा। तो ये अब यहाँ पर आपको अगर आर पूछ रहा है तो आर पता है इसका क्या आएगा, डायगोनल आएगा इन दोनों के बीच का, ठीक है। तो आर कहीं ऐसे आएगा, ऐसे आर आएगा, इसको हम आर बोलेंगे, और ये सपोज करो बीटा एंगल पर है, तो हमें इस आर की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। ये केस ऐसे था और ये केस ऐसे है, तो अब क्या करना है, हमने एक कंसेप्ट पढ़ा है कि वेक्टर कैन पैरेलली शिफ्ट, ठीक है, वेक्टर को हम पैरेलली शिफ्ट कर सकते हैं। तो हम ए को ऊपर शिफ्ट कर दें ऐसे करके, और बी को इधर शिफ्ट कर दें, तो ये क्या बन गया, ये एक पैरेललोग्राम बन गया, ठीक है, ये एक पैरेललोग्राम हो गया, पैरेललोग्राम। अब इसमें हमें आर फाइंड करना है, ठीक है। अब क्या करेंगे हम कि यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, इसको हम थीटा मान लेंगे, ठीक है, ये 90 हो गया, ये परपेंडिकुलर ड्रॉ करा, इनको कुछ नाम दे दीजिए अब आप, O M N P S, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, सबसे पहले आपने वेक्टर को पैरेलल शिफ्ट करा और उसके बाद पी एन परपेंडिकुलर है ओ एन पर, क्लियर है, ये हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया। And P M N, P M N is the theta, ठीक है, ये थीटा एंगल है। चलो जी, बहुत सही। अब आइए इस छोटे वाले ट्रायंगल में आ जाते हैं। पहले हम P M N in triangle P M N, चलिए पी एम एन में आ जाइए। क्या ये साइड हमें पता है? हाँ ये साइड पता है, ये बी वेक्टर है, इसको हम बी लिख लेते हैं यहाँ, ठीक है। चलिए जी, एम एन को फाइंड करना है तो हम लिख सकते हैं M N upon M P, यानी बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो बेस अपॉन हाइपोटेनियस क्या होता है, कॉस थीटा होता है, कॉस थीटा। तो एम एन की वैल्यू आपकी हो गई बी कॉस थीटा, क्लियर हो गया, एम एन की value B cos theta. Again फिर दोबारा चले इसी में ही ट्रायंगल पी एम एन, ठीक है। अब क्या हम ये वाली साइड फाइंड कर लेते हैं, P N upon P M that is sine theta, ठीक है। तो P N is equal to B sine theta, ठीक है। हमारे पास ये साइड भी आ गई, ये साइड भी आ गई। अब आ जाइए आप right angle P O N में, in right angle P O N, ठीक है, पी ओ एन में आ जाते हैं हम। तो पी ओ एन में आप राइट एंगल है तो पाइथागोरस थ्योरम लगा दीजिए, ओ पी का square is equal to O N का स्क्वायर प्लस पी एन का स्क्वायर, क्लियर है, ठीक है। पी ओ एन देखिए ये वाला है तो इसमें हाइपोटेनिस ये है, ये इसका बेस हो गया और ये इसका परपेंडिकुलर हो गया। तो ओ पी का square is equal to O N का स्क्वायर प्लस पी एन का स्क्वायर, ठीक है। ओ पी को हम R, O N, O N में देखिए दो पार्ट है, O M plus M N, O M plus O N M N, P N अकेला ही है, पी एन को पी एन ही रहने दें। तो आर इज इक्वल टू, इस पर हम रूट चढ़ा लेते हैं, ओ एम की वैल्यू देखिए ए है, एम एन की वैल्यू यहाँ से रख लीजिए बी कॉस थीटा है, पी एन की वैल्यू यहाँ से रख लीजिए बी साइन थीटा है, तो r is equal to A plus B का होल स्क्वायर हो गया, ठीक है, आइडेंटिटी लगी हुई है, देखो A plus B, A plus B का होल स्क्वायर, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोल लेते हैं इसे हम, तो ये हो गया आपका A square plus B square cos square theta plus two A B cos theta plus B square sine square theta. Clear हो गया। तो देखिए r is equal to A square plus B square cos square theta plus B square sine square theta plus two A B cos theta. Clear हो गया। यहाँ से हम बी स्क्वायर को कॉमन ले लेते हैं, तो A square plus B square ये बचेगा cos square theta plus sine square theta plus two A B cos theta. Cos square theta plus sine square theta one होता है, तो हमारा जो रिजल्टेंट है, ठीक है, वो रिजल्टेंट वापस आ गया हमारा जो ट्रायंगल लॉ में ही आ रहा था, R is equal to A square plus B square plus two A B cos theta, ठीक है। सेम आपका ट्रायंगल लॉ में भी यही आया था देखिए, और रिजल्टेंट पैरेललोग्राम में भी सेम आया है, क्योंकि ये हम ट्रायंगल से ही सोल्व कर रहे हैं, आपको समझ में आ रहा है भाई। देखिए हमने फिर ट्रायंगल लॉ ही बना लिया, ऐसा ही बना हुआ है, तो आर की वैल्यू आ गई। आपसे पूछे टेन बीटा, ठीक है भाई, इस रिजल्टेंट का एंगल, तो रिजल्टेंट का एंगल आप निकाल सकते हैं tan beta is equal to P N upon O N, ठीक है, बड़े वाले ट्रायंगल से आएँगे पी ओ एन से, इन ट्रायंगल पी ओ एन, तो टेन बीटा पी एन की वैल्यू, पी एन की वैल्यू लिख लीजिए B sine theta upon O N की वैल्यू लिख सकते हैं हम A plus B cos theta. तो this is the angle of resultant with vector A, ठीक है, ये हो गया। अच्छा, फिर इसमें डिफरेंस क्या है? सिंपल से एक चीज़ देखो कि अगर मैंने ये भी बताया था कि इसका मैं अगर कोसाइन लेना है तो कोसाइन भी ले सकते हैं, अगर ये वाला थीटा निकालना है तो स्क्वेयरिंग और बोथ साइड कर देते हैं, और स्क्वेयरिंग और बोथ साइड करोगे तो आप लिखोगे R square is equal to A square plus B square plus two A B cos theta, so cos theta is equal to R square minus A square minus B square upon two A B, ठीक है। यानी हम ये पूरा जो सेटअप अब तक जो हमने सोल्व करा है, ठीक है, जो है करने, इसको हम मानते हैं लॉ ऑफ कोसाइन, क्योंकि यहाँ देखिए वैल्यू कोसाइन में आ रही है, ठीक है, कॉस में आ रही है, तो इसको हम बोलते हैं लॉ ऑफ कोसाइन।
ठीक है, क्या बोलते हैं? लॉ ऑफ कोसाइन। तो आपको समझ में आ गया होगा लॉ ऑफ कोसाइन कैसे निकालना है, A square plus B square, ये सब निकाल लिया हमने, आर टेन बीटा भी निकाल दिया हमने और कॉस थीटा भी निकाल लिया। अब आपसे Law of Parallelogram में, ठीक है, पूछता है, कभी कभी पूछ लेता है कि लॉ ऑफ साइन निकालो भाई, लॉ ऑफ कोसाइन नहीं, लॉ ऑफ साइन में निकालो, यानी ये वैल्यू are का जो रिलेशन है वो साइन के टर्म्स में चाहिए। अब कैसे निकालेंगे, उसको हम बोलते हैं लॉ ऑफ साइन, याद रखना है लॉ ऑफ साइन, ठीक है, इसको नोट कर लें। ओके, चलो जी, इसे रफ कर देते हैं और यहाँ से निकालते हैं हम लॉ ऑफ साइन। देखिए जी, लॉ ऑफ साइन कैसे निकालना है, लॉ ऑफ साइन निकालते हैं। क्या करते हैं हम कि देखिए यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, ठीक है, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, ये एम है और इसको हम दे देते हैं नाम एस, क्लियर। तो हमने क्या किया और इसको एंगल को मान लेंगे अल्फा, ये है बीटा है, क्लियर है। आप देखिए क्या किया है हमने, हमने एम एस परपेंडिकुलर ड्रॉ करा है ओ पी पर, clear, M S perpendicular of O P, ठीक है। तो ये इसको अब ये इस वाले ट्रायंगल को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, एक हो गया अल्फा और एक हो गया बीटा। चलिए जी, अब आ जाइए ध्यान से, तो ये 90 के एंगल हो गए, देखिए परपेंडिकुलर है। तो अब आप आ जाइए पहले एस ओ एम में, in triangle S O M right angle है, ठीक है, समझ में आ रहा है, राइट एंगल है, देखिए एस ओ एम। चलिए जी, अगर हम पूछें आपसे एम एस निकालना है, पता है हमें ओ एम, तो बताइए कौन सा एंगल हो जाएगा, ठीक है। इस ट्रायंगल को देखिए यहाँ निकाल लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा, थोड़ा सा आपको क्लियर हो जाए। ये 90 है, ठीक है, ये बीटा है, ये है आपका एम और ये है एस और ये है ओ, क्लियर है। तो देखिए बेस पर एंगल ये बना हुआ है, तो इसका मतलब ये परपेंडिकुलर है और ये है इसकी हाइपोटेनियस, यानी perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse, ये होता है आपका साइन। तो हम इसे लिख लें साइन बीटा। तो M S is equal to A sine theta, ठीक है, M S is equal to A sine beta, clear हो गया। चलो जी, अब इस ट्रायंगल में आ जाऊं, तो in triangle O P, sorry M P S, in triangle M P S, देखो ध्यान से, ये भी राइट एंगल बना हुआ है, यहाँ निकाल लीजिए इसे, ये निकाल लिया हमने, ये 90, ये अल्फा, ये पी है, ये एस है और ये एम है और ये बी है, ठीक है। और हमें एम एस निकालना है तो हम लिखेंगे M S upon M P. बताइए देखकर क्या होगा, M S upon M P, फिर यही परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो that is also sine alpha, clear, sine alpha. तो M S is equal to B sine alpha, clear है, एम एस की वैल्यू आ गई। अच्छा, इन दोनों को हम यहाँ से कंपेयर कर लें, भाई ये भी एम एस की वैल्यू है, ये भी एम एस की वैल्यू है, इसे इक्वेशन फर्स्ट मान लें, इसे सेकंड मान लें हम यहाँ से, तो हम लिख सकते हैं A sine alpha is equal to, sorry, A sine beta is equal to B sine alpha. तो हम लिख सकते हैं A upon sine alpha is equal to B upon sine beta. हमारे पास एक रिलेशन आ गया, इसको हम यहाँ रख लेते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब हमें जाना है इन दोनों ट्रायंगलों में, इन वालों में, राइट एंगलों में जाना है। तो एक तो देखो राइट एंगल ये रहा, कौन सा, पी एम एन, और एक जाएँगे हम पी ओ एन में, क्लियर है। एक जाना है हमें पी ओ एन में और एक जाना है पी एम एन। तो यहाँ से चलते हैं आगे और अब लेते हैं triangle P M N, in triangle P M N, ठीक है। This is the perpendicular, perpendicular ही हमें निकालना है। तो P N upon P M, बताओ देखकर फटाफट, दिस इज द परपेंडिकुलर और दिस इज द हाइपोटेनियस। तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस साइन होता है और ये थीटा है, तो हम इसे लिख सकते हैं साइन थीटा। तो P N is equal to B sine theta, clear हो गया। चलिए जी, अब इस बड़े वाले में आ जाइए, in triangle P O N, in triangle P O N, clear है। P N upon O P is equal to sine beta, clear है। देखिए फटाफट, this upon this is equal to sine beta ही है। तो पी एन हमें निकालना ही था, ओ पी है देखो आर, इसको लिख लेंगे आर साइन बीटा, क्लियर हो गया। अब इन दोनों को कंपेयर कर दें, देखिए ये भी पी एन की वैल्यू है, ये भी पी एन की वैल्यू है, तो यहाँ कंपेयर कर लीजिए इन्हें। तो आप लिखोगे B sine theta is equal to R sine beta, और इसको हम लिख सकते हैं B upon sine beta is equal to R upon sine theta. Clear आ गया? इसको इधर, इसको इधर, इसको मान लेते हैं हम सेकंड रिलेशन। अब इस सेकंड रिलेशन और इस फर्स्ट रिलेशन को देखिए कंपेयर करते हैं फटाफट। यहाँ देखिए ए अपॉन साइन अल्फा किसके इक्वल है, बी अपॉन साइन बीटा के, और बी अपॉन साइन बीटा किसके इक्वल है, आर अपॉन साइन थीटा के। यानी कि हम कह सकते हैं by first relation and second relation, ठीक है, इन दोनों से हम लिख सकते हैं कि A upon sine alpha is equal to B upon sine beta is equal to R upon sine theta. This is called law of sine. इसको हम बोलते हैं लॉ ऑफ साइन। अगर पैरेललोग्राम में लॉ ऑफ साइन निकालेगा तो आपको ऐसे निकालना पड़ेगा, ठीक है। ये डेरिवेशन है, क्लियर समझ में आ गया होगा। आपने सबसे पहले देख लीजिए फटाफट क्या किया कि यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, ठीक है, इस हाइपोटेनियस पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करने से यहाँ दो राइट एंगल बन गए और इन दोनों राइट एंगलों का हमने रिलेशन निकाला है, ठीक है, दोनों राइट एंगलों का रिलेशन निकाल लिया जो ये आ गया हमारा। उसके बाद हमारे पास दो और राइट एंगल हो गए, देखिए एक ये छोटा वाला हो गया पी एम एन और एक हो गया पी ओ एन, ठीक है, इन दोनों का रिलेशन हमने इधर निकाल लिया और यहाँ से एक और नया रिलेशन निकाला और हमने यहाँ चेक किया कि बी साइन बीटा किस, बी अपॉन साइन बीटा किसके इक्वल है, ए अपॉन साइन अल्फा के, और बी अपॉन साइन बीटा किसके इक्वल है, आर अपॉन साइन थीटा के। तो हमने इन दोनों को कंपेयर किया तो हमारे पास आ गया A upon sine alpha is equal to B upon sine beta equals to R upon sine theta, और इसी को बोलते हैं हम law of sine. Law of cosine पहले था, ये लॉ ऑफ साइन है, और this is the all fundamental concept is called law of parallelogram. Law of parallelogram के ये दो कंसेप्ट थे जो आपको क्लियर हो गए होंगे, ठीक है, नोट डाउन कर लीजिए। चलो रफ करते हैं, आगे बढ़ते हैं। चलो जी देखिए एक दो क्वेश्चंस करते हैं, इसमें कुछ क्वेश्चंस आते हैं थोड़ा ज्योमेट्री ग्राफिकली, ठीक है, थोड़े लेते हुए रीडिंग, तो हम उनको सोल्व करने की कोशिश करते हैं यहाँ से, ताकि आपको लगे कि भाई इस टाइप के क्वेश्चन आए तो हमें कैसे करना है। तो एक दो क्वेश्चंस मैं करा देता हूँ आपको। पहले सपोज करो ये एक वेक्टर ए बी है, यहाँ से एक वेक्टर बी सी कुछ इस टाइप से गया, ठीक है, और यहाँ से एक और वेक्टर ऐसे आ गया ऐसे, और इसे बोल दिया डी, ठीक है, और ये फिर यहाँ ऐड हो गया यहाँ का। क्लियर हो गया, कुछ ऐसे कंसेप्ट था हमारा।
चलो जी, ये कंसेप्ट हो गया। अच्छा जी, इसको ऐसे मिलाया और इसको ऐसे मिलाया, क्लियर। आपसे पूछा है इसमें कि A C plus B D, A C plus B D is equal to two B C, ठीक है, A C plus B D is equal to two B C और A C minus B D, A C minus B D is equal to two A B. तो ये हमें सोल्व करना है, ठीक है, ये हमें प्रूव करना है यहाँ से A C plus B D is equal to two B C और A C minus B D is equal to two A B, ठीक है। कैसे सोल्व करेंगे, देखिए पहले ए सी की वैल्यू निकाल लेते हैं यहाँ से हम। तो ए सी इज इक्वल टू आप क्या लिख सकते हो, ए सी इज इक्वल टू लिख सकते हो A B plus B C, ठीक है। अच्छा, बी डी की वैल्यू निकाल लीजिए, बी डी कहाँ है, बी डी ये रहा, बी डी को लिख सकते हो B C plus C D, B C plus C D, ठीक है। हमें फाइंड क्या करना है, ए सी प्लस बी डी, ठीक है, ये हमें प्रूव करना था, प्रूव that. क्लियर है क्वेश्चन। तो देखिए इन दोनों को ऐड कर दें हम यहाँ, A C plus B D is equal to A B plus B C plus B C plus C D, clear है। तो देखिए A C plus B D is equal to A B two B B C B plus B C two B C plus C D, clear है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमें लाना क्या है, हमें तो टू बी सी लाना है, इसका मतलब ये दोनों कैंसिल होना चाहिए। अब ध्यान से देखो ए बी, ए बी की डायरेक्शन इधर है और सी डी की डायरेक्शन इधर है, यानी हम लिख सकते हैं कि ए बी, ठीक है, तो ए बी किसके इक्वल है, A B minus C D के, डायरेक्शन अपोजिट हो गई है। देखिए वेक्टर पैरेललोग्राम है यानी इक्वल है और लेकिन डायरेक्शन अपोजिट है, तो A B equal to minus C D लिख सकते हैं। तो ए बी के प्लेस पर माइनस सी डी लिख दीजिए, तो A C plus B D is equal to minus C D plus two B C plus C D, C D से minus C D cancel is equal to आपका हो गया टू बी सी। तो फर्स्ट पार्ट प्रूव कर लिया हमने, ठीक है। सेकंड पार्ट प्रूव करते हैं। देखिए सेकंड पार्ट भी प्रूव करना है हमें, कुछ नहीं है, बहुत सिंपल क्वेश्चन होते हैं इस टाइप के, लगता है कि मतलब कैसे सोल्व करना है, कुछ नहीं करना, बस आप वैल्यू रखते चले जाइए, डायरेक्शन देखते चले जाइए। ए सी, ए सी, ए सी निकालना है तो इस केस के लिए चलते हैं, ए सी इज इक्वल टू आप लिखोगे A B plus B C और बी डी, बी डी कहाँ है, बी डी ये है, तो बी डी के लिए लिखोगे बी सी, ठीक है, बी सी और प्लस सी डी, चलो जी हो गया। हमें निकालना क्या है, हमें निकालना A C minus B D. तो A C minus B D is equal to A B plus B C minus B C minus C D. Clear हो गया भाई, माइनस करना है तो माइनस करेंगे, बी सी से बी सी कैंसिल हो गया, ये बचा आपका A B minus C D. Clear है, हमें लाना क्या है टू ए बी। अभी देखिए हमने पढ़ा है माइनस सी डी किसके इक्वल है, ए बी के इक्वल है, यानी माइनस सी डी के प्लेस पर हम ए बी पुट कर दें तो A C minus B D is equal to A B plus A B, that is two A B, that is proof. ठीक है, तो इस टाइप के अगर क्वेश्चन आते हैं तो आप सिंपली इन्हें सोल्व कर सकते हैं। ऐसे पैरेललोग्राम में दे देता है, हेक्सागन में बना के दे देता है, डायगोनल दे देता है, तो सिंपल करना, कुछ नहीं करना, ऐसे ही बढ़ना है, ठीक है, डायरेक्शन के साथ। और जो कह रहा हूँ अगर ये पैरेललोग्राम है तो यानी ये डायरेक्शन ऐसे है और ये डायरेक्शन ऐसे है, तो ये माइनस मतलब this equal to this minus के, ठीक है, यानी A B minus C D. तो इस तरह से हम क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इसी में एक छोटा सा टॉपिक और लेते हैं, सब्ट्रैक्शन ऑफ वेक्टर। ये अभी चल रहे थे आपके एडिशन और एक सब्ट्रैक्शन ऑफ वेक्टर और समझते हैं सब्ट्रैक्शन ऑफ वेक्टर, यानी वेक्टर को कैसे सब्ट्रैक्ट करते हैं। सब्ट्रैक्शन ऑफ वेक्टर, ठीक है, देखिए कुछ नहीं है, बहुत सिंपल कंसेप्ट है। आपने एडिशन समझ लिया तो एडिशन का जस्ट उसी के तरह करना है हमें। तो देखिए सपोज करो ए एक वेक्टर है और बी ऐसे वेक्टर है और इनके बीच में एंगल थीटा है, ठीक है, तो इनका रिजल्टेंट कहीं इधर आएगा आर अगर ऐड करेंगे, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि बी को हम चेंज कर देते हैं, यानी बी को चेंज करते हैं, यानी बी को इधर शिफ्ट कर देते हैं। तो अगर आप बी को इधर शिफ्ट करोगे तो वी ऐसे हो जाएगा और फिर ये क्या हो जाएगा, ये माइनस बी हो जाएगा, भाई ऊपर पॉजिटिव था नीचे की तरफ माइनस हो गया। और ये वाला जो अब इन दोनों के बीच का निकालना है हमें, ठीक है, इन दोनों के बीच निकालना है, तो इन दोनों के बीच आर कहीं इधर आएगा, ये आर हो गया। और ये वाला एंगल बताओ, ये वाला एंगल कितना हो गया, ये वाला एंगल हो गया 180 माइनस थीटा। क्लियर है भाई, पैरेलल शिफ्ट करना है, बिल्कुल आपको पता है, पैरेलल में डायरेक्शन शिफ्ट कर दिया, यानी ऐसा नहीं एंगल चेंज हो जाए, ठीक है। ये लग रहा है आपको सीधा है ये ऐसे। चलो जी, अब हमें आर फाइंड करना है, तो आर हम फाइंड कर सकते हैं सिंपल। देखिए आर का क्या फॉर्मूला था आपके पास, आर का फॉर्मूला था जब पहले पढ़ा था A square plus B square plus two A B cos theta, ठीक है, इस केस में, ठीक है, ये पहले वाले केस में था। इस केस में आप क्या लिखोगे, इस केस में लिखोगे A square plus minus B square plus two A minus B, ठीक है, और क्या लिखोगे cos one eighty minus theta, cos 180 minus theta. तो आपका जो रिजल्टेंट है वो आ जाएगा A square plus B square minus two A B cos theta. Clear है? तो ये सब्ट्रैक्शन होता है, अगर सब्ट्रैक्शन आ जाए तो आपका फॉर्मूला हो जाएगा R is equal to A square plus B square minus two A B cos theta. Clear है? ऐसे सब्ट्रैक्शन करना है हमें, कोई प्रॉब्लम नहीं है सब्ट्रैक्शन करने में। क्लियर हो गया कि बहुत छोटा सा कंसेप्ट था कि अगर नेगेटिव आ जाए तो उससे नेगेटिव रख लेते हैं हम। ठीक है, अभी आपसे सपोज करो ऐसे पूछा कि भाई find the angle between A plus B is equal to A minus B, इन दोनों के बीच का एंगल हमें फाइंड करना है। ठीक है, आपको ये दे दिया, तो कैसे सोल्व करेंगे इन्हें हम? स्क्वायरिंग और बोथ साइड कर लेते हैं, यानी हम इसे लिख सकते हैं ए प्लस बी का whole square is equal to A minus B का होल स्क्वायर। इसे लिख लीजिए A square plus B square plus two A B cos theta is equal to, इसको लिख लीजिए A square plus B square minus two A B cos theta. Clear है? तो देखिए ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, बी स्क्वायर से बी स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, इसको इधर ले आइए तो ये हो जाएगा four A B cos theta is equal to zero. So cos theta is equal to zero और cos theta is equal to zero, इसका मतलब एंगल आपको समझ में आ रहा है कितना हो गया, 90। ठीक है, तो ये एंगल 90 हो गया इनके बीच में। तो इस तरह से बहुत छोटे-छोटे कंसेप्ट हैं, जो बहुत छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं जिन्हें आप इजीली सोल्व कर सकते हो वेक्टर के अंदर। ठीक है, ठीक है, और इसमें एक छोटा सा और कंसेप्ट पढ़ते हैं, resolution of vector. Resolution of vector, resolution of vector क्या होता है कि सपोज करो भाई कि अगर ऐसे आपको कोई वेक्टर दे रखा है, एक्स वाई एक्सिस है ये, ठीक है, और ये एक वेक्टर दे दिया 45 डिग्री पर और इसका नाम दे दिया आर आपको। तो अब इस आर के देखिए रीसोल्यूशन करना है तो इस आर के दो कंपोनेंट्स होंगे, ठीक है, ये तो नेट है आर, आर एस में ये नेट है, तो इस आर के दो कंपोनेंट्स होंगे, एक कंपोनेंट्स हॉरिजॉन्टल होगा और एक कंपोनेंट्स वर्टिकली होगा। यानी इस वाले को लिखोगे आर कॉस फोर्टी फाइव और इस वाले को लिखोगे आर साइन फोर्टी फाइव, ठीक है। ऐसे करके हम वेक्टरों को रीसोल्यूशन कर लेते हैं, ठीक है। आर कॉस फोर्टी फाइव और आर साइन फोर्टी फाइव, इन दोनों का जो नेट है वो आर आ रहा है, ठीक है। तो हम वेक्टरों को ऐसे लिख लेते हैं। अब जैसे बोले कि शो करना है भाई आपको, शो कर दीजिए टू आई और प्लस, पहले मैं आई और जे और बता दूं आपको कि वेक्टरों को रिसोल्यूशन करते हैं। अगर वेक्टर इन एक्स डायरेक्शन में हो, ठीक है, वेक्टर इन एक्स डायरेक्शन में, तो हम उसे बोलते हैं आई कैप, ठीक है, ये याद रखना है आपको। अच्छा, वेक्टर इन जे डायरेक्शन में हो, ठीक है, वेक्टर अगर जे डायरेक्शन में हो, इस वाले में यानी वाई वाली डायरेक्शन में, तो हम इसको बोलते हैं जे कैप, ठीक है। और वेक्टर अगर जेड में हो, किसमें हो, जेड में, तो हम उसे बोलते हैं के कैप, ठीक है। यानी वेक्टर अगर कहीं दो डायरेक्शन में चल रहा है, एक्स और वाई में, भाई टू चल रहा है एक्स में, टू मीटर इन एक्स और थ्री मीटर इन वाई, तो आप इसे कैसे लिखोगे, आप लिखोगे two I plus three J. Clear हो गया, two I plus three J. आपसे बोला कि कोई वेक्टर है, एक चल रहा है, मतलब पहले चल रहा है two metre in X, one metre in Y और two three metre in Z, तो इसे रिप्रेजेंट कैसे करेंगे वेक्टर फॉर्म में, तो इसे रिप्रेजेंट करेंगे हम, देखिए टू आई प्लस जे और प्लस थ्री के। क्लियर है। तो ये वेक्टर लिखने का एक कंसेप्ट होता है कि वेक्टर हम लिखते कैसे हैं एक्स वाई जेड एक्सिस में, तो ये थोड़ा सा मैंने आपको बताया है। बाकी इसके बाद में जो सोल सॉल्यूशन करना है, अभी तो उसमें प्रोडक्ट वगैरह आएंगे, रीसोल्यूशन करेंगे हम इसको, तो उसे हम अपने एक नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, ठीक है। आपको वेक्टर लिखना आ गया होगा, वेक्टर कैसे शो करने हैं हमें, X axis, Y axis, Z axis, I J K, ठीक है। और अगर एक वेक्टर का मैग्नेट नेट दे रखा है तो हम उसे दो डायरेक्शन में ले लेंगे, आई एक्सिस और जे एक्सिस, ठीक है। तो ये था हमारा वेक्टर का छोटा सा कंसेप्ट, जिसमें आपने Law of Parallelogram और एडिशन पढ़ा, सब्स्टिट्यूशन का भी मैंने आपको समझा दिया और रिसोल्यूशन का थोड़ा सा पार्ट करा दिया। बाकी जो पार्ट्स हैं हम इसे नेक्स्ट लेक्चर में लेकर आएंगे। और हमेशा physics को पढ़ते रहें, ठीक है। कंसेप्ट आपको बनाएं अपनी पावर, ताकि आने वाले एग्जाम में आप कितने भी क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चनों की जो आपको पता है कि क्वेश्चन तो अनलिमिटेड होते हैं, कंसेप्ट अगर क्लियर है तो आप सभी क्वेश्चनों को इजीली सोल्व कर सकते हैं। तो जुड़े रहिए, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली वीडियो आपको तुरंत, अ, फटाफट आपको पता चल जाए कि भाई नई वीडियो आ चुकी है। तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें Root of Study के साथ।